रोहिच शर्मा की कप्तानी वाली भारती टीम ने T20 वाल कप 2024 का खिताब जीतने के बाद अब अपने अगले मिशन चैंपियन्स ट्रॉफी 2025 के लिए तयार हो गई है लेकिन इस टूर्णामेट को लेकर एक पेंच फस्ता दिखाई दी रहा है आपको बता दे कि यह चैंपियन्स ट्रॉफी 2025 की पाकिस्तान की मेजबानी होनी है लेकिन भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ट के सचीव जैसा पहले ही यह निर्ने ले चुके हैं कि भारती टीम पाकिस्तान दौरे पर नहीं जाएगी लेकिन फिर भी इन सब के बीच पाकिस्तान क्रिकेट पोर्ड अपनी पूरी तयारी में जुटा हुआ है आपको बता दे कि पाकिस्तान ने चैंपियन्स ट्रॉफी का सेड्यूल भी तयार कर लिया है साथ ही सेड्यूल को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसलिंग आई सीसी और इसके सदस्त्य देशों को मनजूरी के लिए भेजा है अब जगा से हरी जंडी मिलने के बाद इसे जारी किया जाएगा मगर उससे पहले ही यह सेड्यूल वाइरल हो गया है मिली जानकारी के मताबिक चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का आगाज कराची में 19 फैरवरी को होगा आपनिंग मुकाबला पाकिस्तान और न्यूजिलैंड की बीच खेला जाएगा साथ ही सेड्यूल के मताबिक भारत और पाकिस्तान को एक ही ग्रूप में रखा गया है टूर्णामेंट में कुल आज टीमें होंगी जिन्हें दो ग्रूप में रखा गया है भारत पाकिस्तान न्यूजिलैंड और बांगला देश को एक साथ ग्रूप में रखा गया है जबकि अफगानिस्तान, उस्ट्रिलिया, साथ अपरिका और इंग्लेंड को ग्रूप बी में रखा गया है चैंपियन्स टॉफी के फाइनल समेच सभी मैच 19 दिन में होंगी